Hi guys, welcome to Tridev investment lab. तो जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपके साथ डेली फाइव स्टॉक्स डिस्कस करता हूं, जिसमें आप वन वीक टू टू वीक के अंदर काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और मैं आपको सारी कंफर्मेशन चार्ट पे डिस्कस करता हूं और आपको कंफर्म कराता हूं कि आपको इस शेयर में कब इंटर करना चाहिए और इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं, या फिर आप इस शेयर में इंटर करना चाहिए आपको या फिर नहीं करना चाहिए। तो चलिए ये सारे स्टॉक मैं आपको कंफर्म कराता हूँ चार्ट पर। ये कंफर्मेशन के लिए आप हमारे वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आपको कहीं भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा और रेगुलर नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टॉक्स को मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो आप देख सकते हैं मैं आपको डायरेक्टली चार्ट पर लेकर आया हूं और यहाँ पे मैंने जो है रोसरी बायोटेक लिमिटेड का चार्ट आपके सामने लगा रखा है। अगर देखेगा तो ये अभी आपको 872 पे प्राइस चलता नजर आ रहा है और यहाँ पे थोड़ा फोकस करें तो आप देख सकते हैं लगभग वन मंथ का कंसोलिडेशन शेयर में देखने को मिल रहा है। ये शेयर प्राइस और प्राइस एक्शन के अनुसार समझे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस एक्शन जो है आपको रेगुलर डाउन के साथ जो है इसने 554 की सपोर्ट ली और एक बड़ी रिवर्सल आपको इस शेयर पे देखने को मिला है। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बड़ी रिवर्सल के बाद शेयर में थोड़ी डाउन आई, लेकिन वापस से फिर से देख सकते हैं जो रिवर्सल के बाद शेयर में डाउन मिली थी उसको ये टारगेट को ब्रेक करता हुआ, जो कि 742 पे बन रहा था, इसको ब्रेक करता हुआ काफ़ी ऊपर तक गया है और शेयर कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है। तो बात करें अगले दिन के सिग्नल्स की, तो गाइस आपको अगले दिन के सिग्नल के बुलिश के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि आप देखें तो रेगुलर दो दिनों के गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर रेगुलर दो दिनों से तीन दिनों से बुलिश कैंडल था और दो दिनों से इसमें गैप अप ही रेगुलर देखने को मिल रहा है। तो शेयर प्राइस अप जाने के चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं। अगर बात करें अगले दिन के कैंडल्स के बन रहे टारगेट्स के साथ सिग्नल्स की, तो आइए सिग्नल्स भी देख ही लेते हैं। चलिए गाइस आप देखें, थोड़ा मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखाऊं और थोड़ा लेकर चलूं पीछे की तरफ, तो आप यहाँ पे फोकस कर सक करें कि लगातार जो है शेयर प्राइस काफ़ी अप था। आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं शेयर प्राइस जो है काफ़ी अप था, जो कि 1050 पे, उसके बाद शेयर में गिरावट देखने को मिली थी और अभी रिवर्सल देखने को मिला है और कंसोलिडेशन पे है। तो आप यहाँ पे फोकस करें कि ये जो है 874 का एक सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पे आप देखें, मैं आपको सपोर्ट लाइन जो है यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं 874 पे जो है एक ये यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। सॉरी गाइज, हाँ आप देख सकते हैं 874 पे ये सपोर्ट ले रहा है और अब जाने के चांसेस गाइज यहाँ पे बन रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे एक जो है इसको हिट कर रहा है, तो अगले दिन आपको यहाँ पे बीरिश के भी चांसेस हो सकते हैं। तो आप यहाँ पे थोड़े समय के लिए वेट करें, अगले दिन अगर ये ब्रेकआउट करके बुलिश कैंडल आपको प्रोवाइड कराता है तो आप इस शेयर में बेझिझक आपको इंटर करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छी यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद रिवर्सल के चांसेस अभी मिल रहे हैं। अगले दिन मिलते हैं बुलिश के, तो आपको इंटर करना ज़रूरी, मैं आपको नहीं कहूँगा, लेकिन आपके अनुसार है। अगर आप चाहते हैं, सोच रहे हैं कि अगर कम समय में अच्छी अर्निंग कर लिया जाए तो आपके लिए बेटर ऑप्शन हो सकता है। काफ़ी अच्छी स्टॉक्स आपके सामने ये नज़र आ रही है, क्योंकि काफ़ी डाउन के बाद इसमें आपके चांसेस रिवर्सल अभी मिले हैं। चलिए मैं आपको इसका टारगेट कंफर्म कराऊँ तो एक जो गाइस यहाँ पे इसको हिट करता हुआ नजर आ रहा है, अगर ये इसको ब्रेकआउट करके आगे की ओर निकलता है तो आपके लिए कम समय में टारगेट मैं आपको क्लियर करा दूं, एक टारगेट यहाँ का हो सकता है जो हो सकता है थोड़े समय वापस अप जाने के बाद यहाँ पे आपको एक छोटी रिवर्सल फिर से देखने को मिले, तो आपको पैनिक नहीं होना है, जो कि 924 पे एक मैंने आपके सामने टारगेट लाइन ड्रॉ किया। अगर ये इसको ब्रेकआउट करता है तो एक बड़ी भी ऑप्शन आपको मिल सकती है। थोड़ा वेट करें तो आप इसमें एक अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। जो कि अगर बात करें नेक्स्ट टारगेट की, तो गाइज आपके सामने नेक्स्ट टारगेट जो कि 976 की मैंने आपके सामने ड्रॉ की है, आप देख सकते हैं 976 की देखने को मिले। तो ऐसा नहीं कर सकते कि ये जो रेगुलर है यहाँ तक तुरंत पहुँच जाएगा, दो दिन के तीन दिन के अंदर रेगुलर ब्रेकआउट अगर इसको करता है तो आपको सीधा 90 डिग्री पे ये यहीं पे आके रुकेगा, ऐसा नहीं है। थोड़े अप जाएंगे, जैसा कि जिस तरह इधर देखने को मिला है, थोड़े अप गए फिर बीरिश मिले, थोड़े अप गए फिर बीरिश यहाँ पे देखने को मिले। इस तरह से आपको यहाँ पे टारगेट हिट करता हुआ और रिस्पेक्ट करता हुआ थोड़े समय के लिए आपको प्रॉफिट बुकिंग के साथ आपको बीरिश कैंडल के साथ में होते हुए वहाँ तक जाने के चांसेस काफ़ी क्लियर बन रहे हैं, क्योंकि शेयर डाउन के बाद रिवर्सल मिला है। तो आप इसमें अपनी पोजीशन ज़रूर बनाएं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस जैसा कि बात करें नेक्स्ट स्टॉक की, तो आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो है नेक्स्ट स्टॉक लगा रखा है जो कि आवास फाइनेंशियल लिमिटेड का है। आप यहाँ पे थोड़ा फोकस करेगा तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि ये जो है शेयर प्राइस अभी आप देखें, जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि कंसोलिडेशन शेयर में देखने को मिलता है और उसके बाद आपको एक रिवर्सल देखने को मिलती है। तो कंसोलिडेशन गाइस अभी आप देख सकते हैं कि शेयर में शुरू हो गई है, तो आप इसे अपने वॉच लिस्ट में ऐड करें। उसके बाद जैसे ही आपको हो सकता है एक दो दिन के बाद आपको यहाँ पे सिग्नल मिले तो आपको इसमें इंटर करना होगा। तो गाइस जैसा कि अगर बात करें कंसोलिडेशन के बाद, जैसा कि आप जानते हैं शेयर में डाउन से या फिर अप्स के सिग्नल्स मिलते हैं, तो आपको यहाँ पे वॉच लिस्ट में ऐड करना होगा और टारगेट का यानी कि सिग्नल का वेट करना होगा। जैसे गाइस अगर ये 1570 के जो टारगेट यहाँ पे मैं बना रहा हूँ और लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, अगर ये इसको ब्रेकआउट करता है तो आपको इस शेयर में इंटर करना चाहिए। यानी कि अगले दिन आपको एक दो कैंडल के बाद, एक दो दिन के बाद बुलिश कैंडल के साथ आके बढ़ता है तो ही आप इसमें इंटर करें तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। यानी कि इस कंसोलिडेशन के बाद रिवर्सल के चांसेस आपको काफ़ी बन सकते हैं, क्योंकि जो शेयर प्राइस है ये आप देख सकते हैं 2048 के बाद शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली और जो यहाँ पे लाइन मैंने आपके सामने टारगेट टारगेट का ड्रॉ किया है उसको ये सपोर्ट बनाता हुआ वहाँ से थोड़े समय के रिवर्सल लिया था, लेकिन 1809 के टारगेट को यहाँ पे एक टारगेट बनाया और वहाँ से फिर से शेयर में गिरावट देखने को मिली और डाउन ट्रेंड बनाता हुआ यह शेयर प्राइस जो है 1340 पे भी आया था और उसके बाद अभी आपको एक बड़ी रिवर्सल मिल रही है और शेयर भी आप जान रहे हैं कि यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। तो गाइज आपको यहाँ पे थोड़े समय के लिए वेट करना चाहिए कंफर्म सिग्नल का। जैसे ही कंफर्म सिग्नल मिलता है आप इसे इस शेयर में इंटर कर सकते हैं। आप कम ही क्वांटिटी के साथ बाई करें अभी के लिए, लेकिन अगर आपको जब फुल्ली कंफर्म हो कि ना ये शेयर प्राइस ऊपर जाएगा तो आप इसमें मोर क्वांटिटी ऐड करें, आपको एक बड़ी प्रॉफिट के भी चांसेस मिल सकते हैं। चलिए मैं आपको थोड़े समय के लिए छोटा एक टारगेट कंफर्म कराऊं। अगर ये आगे की ओर बढ़ता है कुछ समय के लिए तो आप इसमें अच्छी टारगेट निकाल सकते हैं, जो कि आपके सामने एक टारगेट प्राइस मैं आपको क्लियर करा दूं 1716 की नज़र आ रही है। तो गाइस अगर आप इस शेयर में लगभग मैं आपको वन मंथ का बताऊंगा, अगर आप इसमें वन मंथ के आसपास तक रुकते हैं तो एक बड़ी प्रॉफिट आप इस शेयर में निकाल सकते हैं।
चलिए अगर बात करें सेकंड टारगेट की तो आपके सामने सेकंड टारगेट 1803 की बन रही है। तो गाइस इसको भी ये ब्रेक बन करने के भी चांसेस बन सकते हैं क्योंकि शेयर प्राइस काफ़ी डाउन आया है और अब जाने के चांसेस यहाँ पे अभी क्लियर किया और लगातार अप के सिग्नल्स मिल रहे हैं। थोड़े समय कंसोलिडेशन के बाद अप जा सकता है, तो आप यहाँ पे थोड़ा वेट करें, वॉच लिस्ट में आप इसे ऐड करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट स्टॉक जो है मैंने आपके सामने जो है स्टार हेल्थ का लगा रखा है। गाइस आप थोड़ा वेट करें, ये चार्ट शो होने में लोडिंग हो रही है। हाँ, तो आप देख सकते हैं ये चार्ट गाइस अभी आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल ये क्लियर कर रहा है। वन डे कैंडल के साथ मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ ये सारे, तो आप यहाँ पे फोकस करें कि ये जो है लगभग यहाँ पे देख सकते हैं आप दो दो बार आज मिलाकर गाइस इसने दो दो बार यहाँ पे एक बड़ी नज़दीकी टारगेट को हिट किया है। अगर बात करें और थोड़ा और पीछे चलें तो गाइस यहाँ पे मैं आपको थोड़ा पीछे लेकर आता हूँ और दिखाता हूँ कि इसका टारगेट प्राइस क्या रहा है कुछ समय पहले हाई इसका, यानी गाइस नज़दीकी हाई के देखें सितंबर 2022 की, यानी कि 2022 की देखें तो ये share price seven seven hundred seventy seven का रहा है। उसके बाद शेयर में लगातार डाउन ट्रेंड बनाते हुए नीचे की तरफ आता हुआ शेयर प्राइस देखने को मिला, यानी कि रेगुलर डाउन ट्रेंड इसमें उसके बाद देखने को मिले। और उसके बाद अभी की बात करें तो गाइस तो लगभग आप इसमें कह सकते हैं सिक्सटी एट मंथ किया इसमें डाउन के बाद इसमें कंसोलिडेशन के बाद इसमें रिवर्सल देखने को मिली। यानी गाइस देखें तो शेयर प्राइस जो है यहाँ पे 487 आया था, शेयर अप्स एंड डाउन्स के बाद ऊपर की ओर आया और लगभग आप यहाँ पे देख सकते हैं वन मंथ का कंसोलिडेशन देखने को मिलेंगे अप्रैल 2023 और यहाँ पे मई 2023 के बीच में इसमें लगातार यानी कि टू मंथ का कंसोलिडेशन शेयर में देखने को मिला। शेयर फिर वापस से डाउन आया और एक बड़ी रिवर्सल अभी आपको दे रहा है और आप देख सकते हैं कंसोलिडेशन को भी यहाँ पे लगभग ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस अगले दिन आपके यहाँ पे आपके जाने के चांसेस क्लियर हो सकते हैं क्योंकि अभी आप देख सकते हैं ये शेयर प्राइस टारगेट को ब्रेक करता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है, जो कि इसका टारगेट प्राइस 611 पे बन रहा है। गाइस आप देख सकते हैं ये 611 पे इसका टारगेट प्राइस बन रहा है और इसको ब्रेक कर रहा है। तो आज अगले दिन की बात करें तो अगले दिन अगर आपको बुलिश कैंडल मिलता है तो आप इसमें बेझिझक इंटर करें क्योंकि सिग्नल आपको कंफर्म बाइंग का मिल रहा है। लेकिन अगर आप कह सकते हैं कि यहाँ पे टारगेट को हिट कर रहा है तो थोड़े समय के लिए यहाँ पे बीरिश कैंडल यानी कि प्रॉफिट बुकिंग के भी चांसेस हो सकते हैं, तो आप थोड़ा वेट करें। अगर बीरिश कैंडल मिलता है तो आप थोड़ा वेट करें, वापस से आपको रिवर्सल के चांसेस मिलने के बन रहे हैं क्योंकि लगातार इसमें आपके सिनेरियो यहाँ से देखने को मिल रहा है। अगर बात करें सेकंड टारगेट की तो guys sorry guys first target, क्योंकि ये सेकंड को ये यहाँ पे इसे ब्रेक कर रहा है तो इसके लिए फर्स्ट टारगेट यहाँ पे 651 का बन रहा है और अगर ये इसको ब्रेक करता है तो आपके सामने एक बड़ी टारगेट भी बन रही है। तो भाई इसमें आपको एक अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है, आप थोड़ा वेट करें और शेयर में इंटर करें, तो आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें। शेयर सेकंड टारगेट जो कि 692 की आपके सामने बन रही है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं।
तो जैसा कि आप देखते हैं गाइज, मैं आपके सामने जो है नेक्स्ट स्टॉक जो है UNO Minda limited का चार्ट मैंने आपके सामने लगा रखा है। वन डे कैंडल के साथ ये जो है शेयर प्राइस आज काफ़ी गैप अप ओपनिंग शेयर में देखने को मिला और काफ़ी छोटा यहाँ पे बुलिश कैंडल देखने को मिला है, लेकिन शेयर में गैप अप आज काफ़ी बड़ी देखने को मिली है। तो गाइस अगले दिन की बात करें तो अगले दिन गाइस यहाँ पे आपको अप के भी चांसेस हो सकते हैं, यानी कि बुलिश के भी कैंडल मिल सकते हैं या फिर बीरिश के भी चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि गैप अप हुई है तो थोड़े समय के लिए आपको यहाँ पे डाउन भी देखने के चांसेस मिल सकते हैं। तो आप अगले दिन इसे फोकस ज़रूर करें और वॉच लिस्ट में आप इसे ऐड ज़रूर करें। अगर बात करें बाइंग की तो गाइज आपको यहाँ पे एक टारगेट नज़र आ रही है जो कि अभी का लगभग नज़दीकी हाई देखने को मिल रहा है 603 का। और अगर बात करें यहाँ पे एक टारगेट लाइन की तो गाइज एक टारगेट लाइन आपके सामने एक ये बन रही है 594 पे। अगर ये 594 के को ब्रेक करता है तो यहाँ पे कंफर्म बाइंग आप एंट्री कर सकते हैं बाइंग के लिए। अगर आप कंफर्म हैं अभी भी तो आप कुछ समय के लिए कम ही क्वांटिटी इंटर करें और जैसे ही ये 594 को ब्रेक करे आप इसमें मोर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि कंफर्म बाइंग सिग्नल अभी मिल रही है। और लगातार जो है शेयर प्राइस 438 के डाउन के बाद जो है इसने बड़ी रिवर्सल दी है, तो ये अप जाने के चांसेस अभी आपको क्लियर कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे नज़दीकी हाई को ब्रेक करता हुआ, टच करता हुआ गाइस यहाँ पे नीचे आया है और यहाँ से आपके रिवर्सल क्लियर कर रहा है। तो गाइस यहाँ पे आपके सिग्नल्स आपको क्लियरली मिल रहे हैं, जो कि 594 के टारगेट को अगर ये ब्रेक करता है तो इंटर ज़रूर करें। अगर बात करें बन रहे नेक्स्ट टारगेट की, तो मैं आपको कंफर्म कराता हूँ इसका नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। एक मिनट, आप देख सकते हैं मैं आपको थोड़ा दूर लेकर आया गाइस और जूम आउट नहीं जूम इन मैंने किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लगातार जो है दो दो बार जो है इस टारगेट को यहाँ पे हिट कर रहा है। तो गाइस यहाँ पे आपके जाने के चांसेस काफ़ी हद तक क्लियर हो रहे हैं। अगर बात करते हैं नेक्स्ट टारगेट की, जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, तो गाइस अगर आप इसमें थोड़ा वेट करते हैं तो शेयर प्राइस यहाँ पे आपको एक नई टारगेट दिला सकता है, यानी कि आप इसमें एक नई प्रॉफिट और एक बड़ी प्रॉफिट के भी यहाँ पे चांसेस आपको मिल सकते हैं। आप थोड़ा वेट करें तो जिस अनुसार शेयर प्राइस थोड़े अप जाने के बाद वापस डाउन आ रहा है, उसी अनुसार यहाँ पे टारगेट को देखें तो ये 621 की एक टारगेट प्राइस नज़र आ रही है। अगर ये इसको ब्रेक करता है तो गाइस ये अगर इसको ब्रेक करता है तो यहाँ पे 650 के भी टारगेट आपको यहाँ पे नए मिल सकते हैं। तो आप इसे थोड़ा वेट करें और आपको जैसे ही डाउट्स हो कि नहीं यहाँ से शेयर प्राइस अब डाउन हो सकता है तो आप वहाँ से एग्जिट भी थोड़े समय के लिए करें। अगर कंफर्म सिग्नल बाइंग फिर से मिले तो आप उसमें वापस से इंटर कर सकते हैं। तो गाइज आप इसे वन वीक के अंदर, वन टू टू वीक के अंदर में आप इसमें काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं ये सारे शेयर्स में। अगर आपको कहीं समझने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें कमेंट जरूर करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसा कि अगर नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो मैंने आपके सामने जो है नेक्स्ट स्टॉक नेक्स्ट स्टॉक मैंने आपके सामने त्रिवेणी टरबाइन लिमिटेड का चार्ट लगा रखा है। आप यहाँ पे फोकस करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बड़ी कंसोलिडेशन आपको यहाँ पे दिख रही है। गाइस आप यहाँ पे फोकस करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रेगुलरली टू मंथ का बड़ी कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है और शेयर प्राइस लास्ट आप देख सकते हैं आज का कैंडल आपको यहाँ पे डाउन का देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि छोटी कंसोलिडेशन और बड़ी कंसोलिडेशन का गाइस यहाँ लगातार जो है अभी आपको डाउन का सिग्नल देखने को मिल रहा है। लेकिन थोड़ा मैं आपको पीछे लेकर चलूँ तो आप यहाँ पे फोकस करें कि ये रेगुलर जो है इसमें आपको अप के सिनेरियो ही नज़र आ रहे हैं। शेयर प्राइस अभी आपको रेगुलर हाई पे नज़र आ रहा है। चलिए मैं आपको चार्ट रिसेट करके थोड़ा फिर से दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रेगुलर इसमें हाई के सिनेरियो ही नज़र आते रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो अगर बात करें सिग्नल्स की तो गाइज यहाँ पे रेगुलर हाई के सिनेरियो नज़र आ रहे हैं और कंसोलिडेशन भी यहाँ पे अभी नज़र आ रही है। तो आपको यहाँ पे अप के चांसेस के भी सिग्नल हो सकते हैं या फिर डाउन का भी सिग्नल हो सकता है। तो हो सकता है गाइज अगले दिन आपको थोड़े समय के लिए डाउन की बात करें तो ये शेयर प्राइस जो अभी 401 पे चल रहा है, अगर ये डाउन ट्रेंड बनाता है और यहाँ पे मैं एक सपोर्ट लाइन आपको क्लियर कराता हूँ, ये सपोर्ट लाइन अगर ये 390 गाइस अगर ये 390 के सपोर्ट लाइन को ब्रेक करता हुआ आगे की ओर बढ़ता है, डाउन ट्रेंड बनाता है, तो आपको इसे इग्नोर करना चाहिए, आप इसे इंटर ना करें। और अगर कंफर्मेशन की बात करें, अगर यहाँ तक आने के बाद भी अगर आपको यहाँ से रिवर्सल मिलती है और अप ट्रेंड बनाता है तो गाइज आपको इस शेयर में थोड़े समय के लिए ही सही आप इसमें प्रॉफिट निकाल लें। अगर ये जैसे ही 470 के बन 17 का बन रहा टारगेट, जो आपके सामने मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, 417 का जो बन रहा टारगेट लाइन है, अगर इसको ब्रेक करता है तो आप इस शेयर में इंटर करें कंफर्मेशन के साथ, मोर क्वांटिटी और ऐड करें, क्योंकि आपको यहाँ से एक बड़ी कंफर्म सिग्नल मिल रही है। आपको इस शेयर में इंटर करने के बाद आपको वन टू टू वीक के अंदर काफ़ी अच्छी अर्निंग मिल सकती है, काफ़ी अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है। अगर बात करें टारगेट की तो जिस अनुसार ये रेगुलर हाई बना रहा है और अप आ रहा है, तो गाइज यहाँ पे आपके सामने जो है एक यहाँ पे टारगेट मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, जो कि लगभग five hundred sorry guys four hundred fifty three पे बनती नज़र आ रही है। अगर बात करें इसको ब्रेक के बाद बन रहे नए टारगेट्स की, तो गाइज आप वहाँ पे विजिट करें। जैसे ही आपको शेयर में अप जाने के बाद थोड़े समय के लिए डाउन मिलता है तो आप वहाँ से एग्जिट भी कर सकते हैं। आपके एक टारगेट जो कि 493 की भी मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, यहाँ तक भी जाने के चांसेस आपको बन रहे हैं। तो भाई इस तरह के वीडियोज़ मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। अगर आपको कोई डाउट हुई हो पूरे वीडियो में तो आप हमें कमेंट करें और रेगुलर नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। Thanks guys.